इन पाँच स्टेप्स को अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं अच्छे तरीके से तो मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि सात से आठ नंबर भी आप इंक्रीज कर सकते हैं।
खासकर ये खास।
ट्रिक उन लोगों के लिए जो बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे हैं, जिनके मार्क्स 55 से लेकर 60, 60 से लेकर 70 तक आ रहे हैं, 55 से 70 के बीच में जो लाई कर रहे हैं अभी मॉक टेस्ट में, उनके लिए ये बहुत ब्रह्मास्त्र की तरह साबित होगा। हेलो दोस्तों, मैं Shahbaz great IQ में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ एक ऐसी यूनिक ट्रिक की, एक ऐसी अलग सी अप्रोच की जिसकी वजह से आपके नंबर चार से पाँच इंक्रीज़ हो सकते हैं। ये ट्रिक आपके हर एग्ज़ाम में फॉलो करेगी, आपको कोई सा भी एग्ज़ाम हो, चाहे नेगेटिव मार्किंग हो चाहे नेगेटिव मार्किंग ना हो, मगर ये हर एग्ज़ाम में आपके कारगर साबित होगी। इस ट्रिक को समझने के लिए आपको थोड़ा ध्यान से जो चीज़ें बताऊंगा उसको समझना पड़ेगा, पूरी वीडियो को देखना पड़ेगा। मैं पांच स्टेप आपको बताऊंगा, अगर उन पांच स्टेप को आपने समझ लिया तो आपके मार्क्स काफ़ी इंक्रीज़ हो सकते हैं। मगर यहाँ पर थोड़ा सा लक फैक्टर करता है। लक में क्या होता है कि अगर आपका लक थोड़ा अच्छा है तो इस ट्रिक के थ्रू आप आठ से नौ नंबर इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर आपका एवरेज लक भी है तब भी चार से पाँच इंक्रीज़ होंगे। अगर आपका लक बिल्कुल भी ख़राब है ना तो भी इस ट्रिक को अगर आप समझ लेना, पांच स्टेप को फॉलो करेंगे तो तीन नंबर तो आपके दो से तीन इंक्रीज़ होंगे ही होंगे। मगर इस ट्रिक को समझने से पहले आपको एक चीज़ याद रखनी होगी कि आपके एग्ज़ाम में एटलीस्ट फिफ्टीन डेज़ होने चाहिए। आपका जो भी एग्ज़ाम है किसी भी स्टूडेंट का, कम से कम पंद्रह दिन एग्ज़ाम से पहले होने चाहिए ताकि इस ट्रिक को आप अप्लाई कर सकें। अगर पंद्रह दिन से पहले कोई एग्ज़ाम है तो इस ट्रिक को अप्लाई नहीं करना आप, कम से कम पंद्रह दिन चाहिए ताकि इसको ट्रिक को आप मॉक टेस्ट में अप्लाई करें और उसे मॉक टेस्ट को जब आप देखेंगे तो कैसे आपके मार्क्स इंक्रीज होंगे वो खुद आप देख लेंगे। तो आइए समझते हैं कि वो पांच स्टेप क्या-क्या हो सकते हैं जिसकी वजह से हम मार्क्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं, या फिर तुक्का लगाना कैसे हम अच्छा लगा सकते हैं कि हमारी मार्क्स की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाए। क्योंकि मैंने भी ये चीज़ें समझी हैं, ये मेरी खुद की पर्सनली एक्सपीरियंस की हुई चीज़ें हैं, तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से कहता हूँ कि आपको भी ये चीज़ें काफ़ी बेनिफिट करेंगी। तो एक एक करके समझते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा कि माइंडसेट, माइंडसेट जो है ना आपका, वो क्या होना चाहिए। यहाँ पर माइंडसेट आपका समझना पड़ेगा कि एग्जामिनर जो TCS अगर है तो वो जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो किस तरीके के क्वेश्चन पूछ रहा है, आपको उस चीज़ को समझना पड़ेगा। होता क्या है, नॉर्मली आपने सब चीज़ें पढ़ी हैं, मगर दिक्कत कहाँ आती है, जीएस के क्वेश्चन जो होते हैं उसको आप छोड़ देते हैं ज़्यादातर। तो ये ट्रिक्स आपको वहीं पे ज़्यादा लगेगी, अप्लाई कर सकते हैं आप। जीएस के क्वेश्चन में काफ़ी कारगर साबित होगी। नॉर्मली स्टूडेंट क्या होते हैं, एक मैं एग्जाम्पल के लिए लेता हूँ, हंड्रेड क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अगर कोई स्टूडेंट एट्टी फाइव क्वेश्चन करता है या नाइन्टी क्वेश्चन भी करता है अटैम्प्ट, तो भी वो दस क्वेश्चन छोड़ के आ रहा है।
अगर कोई स्टूडेंट 70 से लेकर 75 क्वेश्चन कर रहा है तो वो यहाँ पर छोड़ ही 30 क्वेश्चन रहा है, 25 से 30 क्वेश्चन छोड़ के आ जाता है। तो हमें सिर्फ इस वीडियो में ये समझना है कि ये जो क्वेश्चन छूट रहे हैं ना, हमें यहाँ से कैसे मार्क्स खींच के लाने हैं, यहाँ पर कौन से ट्रिक अप्लाई करनी है जो यहाँ से मार्क्स हम 4 से 5 6 नंबर आराम से खींच लाएं, तो उसको समझेंगे। पहले माइंडसेट जानते हैं, एग्जामिनर का माइंडसेट क्या होता है। एक एक्स क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, इस क्वेश्चन में उसने चार ऑप्शन दिए हैं आपको। चार ऑप्शन में पहला दिया है उसने इंडिया, सेकंड दिया है उसने यूएसए, थर्ड दिया है उसने पेरू और फोर्थ दिया है उसने चाइना। अब चार ऑप्शन उसने दिए हैं एग्जामिनर ने। अब क्या होता है नॉर्मली, नॉर्मली स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं सबसे ज़्यादा, वो जो शुरू के दो ऑप्शन है ना, ये इंडिया और यूएसए, क्योंकि पॉपुलर कंट्री है ज़्यादा, यूएसए क्योंकि अभी अभी इलेक्शन हुए, इंडिया क्योंकि इंडिया की तो बात ही चल रही है इंडिया में, तो ये क्या होता है स्टूडेंट्स की थिंकिंग ये होती है कि वो इंडिया और यूएसए पे टिक मारते हैं ज़्यादातर स्टूडेंट जो होते हैं। मगर आप ये चीज़ देखिए, यहाँ पर एक कंट्री है पेरू। आप ये सोचिए वर्ल्ड में कितनी कंट्रीज हैं, 200 से ऊपर कंट्री है, मगर उसने पेरू का ही नाम क्यों दिया? कोई और सा भी तो नाम दे सकता था ना यहाँ पर, मगर उसने पेरू का ही नाम क्यों दिया? क्योंकि आंसर ही इसमें छुपा है। तो एक चीज़ आपको माइंडसेट समझना है, एग्जामिनर का माइंडसेट क्या होता है कि जो आपको ऑप्शन में थोड़ा अटपटा लग रहा हो कि हाँ ये तो नहीं हो सकता, ये क्या छोटी सी कंट्री है, जो भी बिल्कुल अजीब सा लगे, ज़्यादातर most of the time answer उसमें छुपा होता है। एक चीज़। सेकेंड चीज़ आपको याद रखनी है कि जिस ऑप्शन में अगर आप तुक्का मार रहे हैं किसी में और आपको लगता है कि आंसर ये हो सकता है, जैसे आप इसमें तुक्का मार रहे हैं और आपको लगता है इंडिया हो सकता है, तो इंडिया पे ही आपको तुक्का नहीं मारना, क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि स्टूडेंट्स नॉर्मली क्या सोचते हैं। उसे पता है उसने क्वेश्चन इस तरीके का सेट किया है कि स्टूडेंट वहीं पे जाके नज़र मारेगा, सबसे पहले स्टूडेंट की नज़र वहीं जाएगी और वो वहाँ टिक कर देगा और वो गलत हो जाएगा। तो आपको ये देखना है, अगर आंख बंद करके आप सोच रहे हैं किसी चीज़ पे और आपको जो नज़र आ रहा है तो आंसर वो तो बिल्कुल नहीं होगा। ये बात याद रखना आप, पहली चीज़। जो तुम्हें अटपटा लगे एग्जामिनर के थोड़े माइंडसेट को समझना है, आंसर उसमें छुपा होगा आपका, ठीक है। क्योंकि ये ऐसा नहीं है तुक्के का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल आंख बंद करके कोई सा भी आपने आंसर मार दिया, इसको थोड़ा टेक्निक के साथ समझना है आपको। पहले ये समझ में आ गई, माइंडसेट जानने की कोशिश करनी है कि अगर आप भी क्वेश्चन देते तो एग्जाम ऐसे करके क्या बता देते, इस तरीके से ऑप्शन देते, ठीक है। सेकंड, एलिमिनेटिंग, एलिमिनेशन मेथड का यूज करना है आपको हर उस क्वेश्चन में जो क्वेश्चन आप छोड़ रहे हैं, स्किप कर रहे हैं। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ एटलीस्ट अगर चार ऑप्शन है तो बस अगर आपको ये नहीं पता चल पाता कि आंसर क्या है तो बस आप ये पता लगा लीजिए कि हाँ आंसर ये नहीं हो सकता। ए बी सी डी अगर ऑप्शन है तो कम से कम, कम से कम आप एक ऑप्शन को तो काट दें कि हाँ ये नहीं हो सकता। ऐसा ना करें कि बिल्कुल ही छोड़ दिया। अगर कोई क्वेश्चन आया एग्जाम में और वो आपको नहीं आता, ठीक है, तो आप ये कोशिश करें, ये ट्राई करें देखने की कि ऑप्शन में देख लें कि क्या नहीं हो सकता। तो अगर आपको लगता है कि एक ऑप्शन नहीं हो सकता ये बिल्कुल भी, तो आपके पास तीन क्वेश्चन हो जाएंगे। अब अगर इसमें कोई सा भी आप आंसर लगाते हो तो 33% प्रोबेबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी कि आंसर आपका सही जाएगा। सेकंड, अगर आप इसमें से दो एलिमिनेट कर देते हैं तो 50% आपकी प्रोबेबिलिटी है कि आंसर सही जाएगा। और ऐसी सिचुएशन में अगर आप थर्टी क्वेश्चन छोड़ते हैं और थर्टी क्वेश्चन में से ट्वेंटी क्वेश्चन में फिफ्टी परसेंट एलिमिनेशन मेथड लगा लेते हैं तो आपको ट्वेंटी के ट्वेंटी अटैम्प्ट करने हैं ये, ठीक है। एक चीज़ आपको एलिमिनेशन मेथड को समझना पड़ेगा, बस आपको ये पता लगाना है कि हाँ एक ऑप्शन इनमें से कौन सा है वो नहीं है, मुझे वो निकालना है बस। अगर आप दो निकाल सकते हैं तो तो बहुत ही अच्छी बात है, उससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं। अब हम बात करते हैं चांसेस की, चांस किसके ज़्यादा होते हैं। अभी मैं आपको सब कुछ बताऊंगा एक एक करके, हर एक चीज़ क्लियर कर दूंगा किस तरीके से काउंटिंग होती है, और इन सब सब चीज़ों को पांचों स्टेप को आप मिलाएंगे ना तो आपके पास प्रॉपर एक आंसर तैयार होगा, बहुत बढ़िया। आपके mock test में आप देख लेना मार्क्स चार से पाँच बहुत ईजिली इंक्रीज हो जाएंगे। तो पहली चीज़ याद रखना, ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट करने। अगर कोई सत्तर अटैम्प्ट कर रहा है तो वो एक बार नब्बे अटैम्प्ट करके देखे, बीस क्वेश्चन उस तरीके से करे जो मैं पांच स्टेप बताने वाला हूँ, इन स्टेप को फॉलो करके वो क्वेश्चन को बीस को अटैम्प्ट करे। अब बात, बात करते हैं चांसेस की। तो ऐसा साइंटिफिकली प्रूव है कि अगर ऑप्शन में ऑल ऑफ द अबव होता है, ऑल ऑफ द अबव, तो मैक्सिमम चांस है आपके कि आंसर यहाँ पे होगा, ऑल ऑफ द अबव में छुपा होगा, ठीक है। अगर आपका ऑल ऑफ द अबव आता है तो मैक्सिमम टाइम चांस है कि आंसर आपका इसमें होगा। अगर ये आपको दिख जाता है कोई ऑप्शन में और आपको समझ नहीं आ रहा है तो बिना सोचे समझे आप इसमें मार सकते हैं, ज़्यादातर चांस है कि ये आंसर यही होता है। सेकंड चीज़, अगर आपको ये देखने को मिलता है नन ऑफ द अबव, तो बहुत चांस है कि आंसर ये नहीं होगा। काफ़ी हद तक चांस है कि नन ऑफ द अबव नहीं होगा और काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज में चांस है कि आपका ऑल ऑफ द अबव होगा, ठीक है। अब बात करते हैं ए बी सी डी में, ए बी सी डी, तो ए बी सी डी में ऑलमोस्ट आपका 25% के अराउंड ये चारों ही होते हैं पेपर में। एग्जाम में इस तरीके से सेट करता है कि वो चारों 25% के अराउंड होंगे। आप कोई सा भी एग्जाम उठा के देख लीजिए, कोई सा भी क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए प्रीवियस ईयर का, ज़्यादा से ज़्यादा आपको वेरिएशन मिलेगा सिर्फ 20% से 30%। मतलब अगर डी उसने 20% पूछ रखा है तो ए 30% पूछ लेगा, मगर ऐसा नहीं होगा थर्टी फाइव फोर्टी परसेंट सिर्फ एक ही आंसर हो। आप मेरी बात मानिए, कोई सा भी क्वेश्चन पेपर उठाइए, उसके आंसर चेक करिए एक बार, तो आपको रेंज जो मिलेगी ना वो 20 से 30% की रेंज मिलेगी। तो ये चीज़ समझनी है कि चार ऑप्शन का बराबर होगा, ऑल ऑफ द अबव में मैक्सिमम टाइम्स मारना है, नन ऑफ द अबव आता है तो मैक्सिमम टाइम नहीं मारना उस चीज़ को। एलिमिनेशन का आपको लगाना ही लगाना है, माइंडसेट जानने की कोशिश करनी है कि क्या अटपटा सा आपको लग रहा है एग्जाम में और क्या ऐसी चीज़ है जो आपका दिल कहता है एकदम से कि हाँ ये हो सकता है, तो समझ लीजिए कि वो सेट ही इस तरीके से किया है, वो एक जाल है जो आपको स्टूडेंट को बिछाता है वो, और आपको वहाँ फंसना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको चांसेस के बारे में बता दिया। चांस को अगर आप समझ गए यहाँ पर, तो मैं अब बात करता हूँ डबल ऑप्शन की। फोर्थ पॉइंट है डबल ऑप्शन।
अब इसको कैसे समझते हैं हम? कई बार आपने एग्जाम में देखा होगा, बहुत बार ऐसा होता है कि एग्जाम में कोई क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर थ्री में ऑप्शन है और क्वेश्चन नंबर सिक्स में ऑप्शन है, इन दोनों ऑप्शन में एक ऑप्शन ऐसा है जो सेम है, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर न्यू दिल्ली है, न्यू दिल्ली, और न्यू दिल्ली के बाद आपका है सेकंड है वडोदरा है, यहाँ पर थर्ड है मैसूर है, और डी यहाँ पर फोर्थ आपका जो है कोई सा भी लगा लीजिए आप, जयपुर है जैसे जयपुर, और इसमें भी अलग अलग सिटीज़ दे रखी है और इसमें भी एक सिटी मैसूर दे रखी है, ठीक है। तो अगर आपके दो क्वेश्चन मिलते हैं और दोनों क्वेश्चन में आपको ऑप्शन लगता है कि हाँ मैसूर मैसूर दोनों जगह आ रहा था, समझना चीज़ को ध्यान से, बहुत ये चीज़ें छोटी छोटी हैं मगर बहुत काम करेंगी। और आपको दोनों में से कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा, दोनों में से कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा, तो आपको दोनों क्वेश्चन में मैसूर मार देना है, दोनों क्वेश्चन पे। मेरी गारंटी है कि उसमें से एक ना एक ज़रूर सही होगा। हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली आपके दोनों में सही हो जाए, मगर एक तो सही होगा ही होगा। अब आप थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए, जहां पर आप दो छोड़ रहे थे, जीरो जीरो नंबर मिल रहा था, वहां पर आपका एक सही चला जाता है और एक जो है आपका गलत चला जाता है। तो आपके मरे से मरे पॉइंट सिक्स सिक्स नंबर तो आपके बन ही जाएंगे। अगर मार्क्स है पॉइंट थ्री थ्री परसेंट की नेगेटिव मार्किंग है, अगर पॉइंट टू फाइव की है तो पॉइंट सेवन फाइव आपके आराम से इस क्वेश्चन में इंक्रीज हो सकते हैं। तो थोड़ा दिमाग खोल के डबल कोइंसिडेंस का चीज़ों को याद रखना है। अब लास्ट पॉइंट पे बात करते हैं हमारी काउंटिंग। काउंटिंग किस तरीके से करना है, मैंने अभी आपको बताया था कि ए बी सी डी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। इन सब चीज़ों को अगर आपने कर लिया है ट्राई, तो ये लास्ट पॉइंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको बड़े ध्यान से समझना है आपको। आपके पास थोड़ा टाइम, अगर टाइम है और आपके काउंट कर सकते हो आप, तो ए बी सी और डी ये चार ऑप्शन है। मैंने आपको बता दिया कि एक 20% से लेकर 30% की रेंज में सारे ऑप्शन के आंसर इसी के बीच में होंगे, ठीक है। अब आपने अगर 75 क्वेश्चन किए हैं और 75 में आपने देखा है कि ए में आपने ऑलरेडी 23 पे आंसर कर दिया है, ठीक, तो आपको ज़रूरत नहीं है कि लास्ट के 25 जो क्वेश्चन है उसमें आप ए लगाएंगे। एक आध क्वेश्चन में रिस्क ले सकते हैं, बाकी क्वेश्चन में नहीं लेंगे क्योंकि इसका कोटा 25% के आसपास हो चुका है, ठीक है। अब आपने देखा है कि सी जो आंसर आपने मारा है अभी 75 क्वेश्चन में, कैसे ना कैसे करके, वो सिर्फ आपने 8 क्वेश्चन में ही मारा है, ठीक है। अब आपने 8 क्वेश्चन मारा है तो आपको ये देखना है कि नेक्स्ट जो क्वेश्चन आने वाले ना उसमें मोस्ट प्रोबेबली आंसर सी के ज़्यादा चांस है। तो यहाँ पर आपको थोड़ी काउंटिंग एक बार अगर देख सकते हैं कि हाँ आपने कौन-कौन से क्वेश्चन कर दिए हैं, अगर आपके पास टाइम है तो, क्योंकि टाइम 90 मिनट्स का पेपर होता है और स्टूडेंट कर लेते हैं जल्दी, थोड़ा सा टाइम बच जाता है, क्योंकि आप छोड़ रहे हैं उससे अच्छा तो ये है कि थोड़ा बहुत एक आइडिया ले लें। अगर पूरे काउंट नहीं कर सकते और आपके पास 5 से 6 मिनट भी बचते हैं तो 5 से 6 मिनट में आप कम से कम 20 से 20 से लेकर 25 क्वेश्चन तो आप काउंट कर ही सकते हैं। 30 क्वेश्चन भी अगर आपने काउंट कर लिया तो एक मोटा मोटा आइडिया हो जाता है कि हाँ मैंने ये वाला ऑप्शन थोड़ा ज़्यादा मार दिया है, थोड़ा सा अब मैं इस वाले ऑप्शन की तरफ चलता हूँ, क्योंकि रेंज तो हमें पता ही है, एग्जाम्पल के थ्रू हम देख ही चुके हैं सारे पेपर, आप कोई सा भी पेपर उठा के देख लीजिए, 20% से 30% के बीच में आपको मिलेगा। मैंने खुद ये चीज़ देखी है और मैंने खुद अपने एग्जाम्स में इन सब चीज़ों को अप्लाई किया है जो जो मैंने स्टेप बताए, आप इसको mock test जब लगाएंगे उसमें अप्लाई करके देखिए, आपको प्रैक्टिकल रिजल्ट साबित होगा। आपको गारंटीड है बिल्कुल तीन नंबर तो आपके ढाई से तीन नंबर इंक्रीज होंगे ही होंगे किसी भी कीमत में। अगर आप थोड़ा सा दिमाग से उसका माइंडसेट समझने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा दिमाग से चलेंगे, थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे और और प्रैक्टिस करेंगे इस चीज़ को, इन पांच स्टेप्स को अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं अच्छे तरीके से, तो मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि सात से आठ नंबर भी आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। ये खासकर ट्रिक उन लोगों के लिए जो बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे हैं, जिनके मार्क्स 55 से लेकर 60, 60 से लेकर 70 तक आ रहे हैं, 55 से 70 के बीच में जो लाई कर रहे हैं अभी mock test में, उनके लिए ये बहुत ब्रह्मास्त्र की तरह साबित होगा, क्योंकि उनके मार्क्स एकदम से बिना कुछ किए थोड़े से ट्रिक को समझना है और चार से पाँच इंक्रीज कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को आपको काफ़ी कुछ चीज़ समझने को मिली होगी और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। Static GK की जो सीरीज़ चल रही है उसको मैं कंटिन्यू करूँगा। थोड़ा मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए मैंने संडे को वीडियो अपलोड नहीं की थी, अब थोड़ी सी बेटर है पहले से, मगर मैं सीरीज़ जो है वो कंटिन्यू करूँगा। कुछ स्टूडेंट कह रहे थे करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर का सिस्टम कुछ इस तरीके से है। करंट अफेयर जो मंथली थे अक्टूबर के, वो मैं सेक्शन वाइज जो टॉप टेन सेक्शन कराए थे उसको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। रोज़ डेली मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँगा, वो उसकी टेंशन मत लीजिए, सब कुछ प्रोवाइड कर दूंगा एक एक अपना अलग अलग सेक्शन बना के। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको शेयर कीजिए, थोड़ा सा चैनल को थोड़ा सपोर्ट कीजिए ताकि थोड़ा सा चैनल को ग्रो कर सके, आगे बढ़ सके चैनल। वीडियो को अगर आपको अच्छी लगती है, जो आपका फ्रेंड सर्कल है उनमें भी थोड़े से शेयर कीजिए ताकि थोड़ा उनका भी फ़ायदा हो सके और मार्क्स इंक्रीज हो सके। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगेगी, अगर अच्छी लगती है तो शेयर कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, all the best, take care.